नमस्कार। आज हम पढ़ेंगे A.K.Ramanujan की कविता Small Scale Reflections on a Great House. ये जो कविता है एक भारतीय परिवार की सारी खूबियाँ, भारतीय संयुक्त परिवार की सारी खूबियाँ अपने अंदर समेटे हुए है। इंडिया में जॉइंट फैमिली हुआ करती थी, अब तो धीरे-धीरे लोग न्यूक्लियर फैमिली की ओर बढ़ रहे हैं। तो जो जॉइंट फैमिली होती थी उसमें बहुत सारे सदस्य होते थे, तीन तीन चार चार पीढ़ियों के लोग एक साथ रहते थे, एक साथ खाना बनता था, कितनी सारी घटनाएँ होती रहती थीं, कितनी सारी चीज़ें होती रहती थीं। तो वो एक परिदृश्य पूरा एक सिनेरियो यहाँ पर उपस्थित किया है A.K.Ramanujan ने। इस एक कविता को अगर कोई पढ़ ले, मतलब जो भारतीय नहीं है वो व्यक्ति अगर इस कविता को पढ़े तो उसको समझ में आएगा कि भारत में जो परिवार व्यवस्था थी, खासकर जो संयुक्त परिवार व्यवस्था थी, वो किस तरीके की थी, उसकी क्या खूबियाँ थीं, क्या खासियतें थीं। आज भी हैं कुछ परिवार ऐसे भारत में, ख़ासकर ग्रामीण अंचल में ऐसे परिवार आपको अभी भी देखने को मिलेंगे जिसमें कई पीढ़ियाँ रहती हैं, खाना एक साथ बनता है और जो बागडोर होती है परिवार की वो बड़े लोगों के हाथ में होती है। तो ऐसा ही एक तस्वीर आप देखिए, कितनी खूबसूरत है तस्वीर। समटाइम्स, कभी कभी, I think, मैं सोचता हूँ, दैट के ये जब पोइम आप पढ़ेंगे तो आपको लगेगा कि जैसे आप पोइट्री नहीं प्रोज पढ़ रहे हैं, क्योंकि आ, कहीं भी कोई राइम स्कीम नहीं है और ये फ्री वर्स में लिखी हुई कविता है। तो जैसे बात कर रहा है कोई व्यक्ति, आपको कुछ सुना रहा है प्रोज में, आ, ऐसा आपको लगेगा। तो समटाइम्स I think, कभी कभी मैं सोचता हूँ, दैट के नथिंग, कुछ भी नहीं, दैट जो कि एवर कभी कम्स आता है, इनटू this house इस घर के अंदर, गोज आउट वो बाहर जाता हो, यानी इस घर के अंदर जो कुछ भी आता है वो बाहर नहीं जाता है ना। देयर इज नथिंग, यानी ऐसी कोई चीज़ नहीं है that comes into this house and goes out. तो अंदर आने का तो है इसमें, जैसे आपने अक्सर सुना होगा फिल्मों में कि बेटा ये ज़राइम की दुनिया है, यहाँ आने का रास्ता है लेकिन जाने का नहीं है। तो ऐसा ही ये घर है, ग्रैंड हाउस, Great House बोला है, बड़ा घर, विशाल घर, क्योंकि भाई ज़्यादा परिवार बड़ा होता था तो घर भी बड़ा होता था, उसमें दस बीस कमरे होते थे, दो मंजिला होता था, आँगन होता था, तो काफ़ी बड़ा घर होता था जब ऐसा संयुक्त परिवार उसमें रहता था। तो इस घर में आ, जो चीज़ें आती हैं वो बाहर नहीं जाती हैं ना। तो अक्सर आपने देखा होगा लेडीज़ का जो पर्स होता है, हमारे पर्स में चीज़ें आती हैं, कोई भी कागज़ कॉलेज से मिला, वो हमने पर्स में डाल लिया, फिर वो पर्स में पड़ा ही रहता है, फिर कुछ और मिल गया, वो पर्स में डाल लिया। तो जो लेडीज़ का पर्स होता है, कभी आप देखें अपनी मम्मी का पर्स, तो उसमें आपको बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी, तो उसमें सिर्फ चीज़ें आती हैं, उसमें से निकलती नहीं हैं। तो इसी तरीके से ये घर है, भारतीय एक ऐसा घर है भारत का, जिसमें कि चीज़ें आती हैं लेकिन जाती नहीं हैं। थिंग्स कम, चीज़ें आती हैं, इन एवरी डे, कम इन अंदर आती हैं, एवरी डे हर दिन। टू लूज, लूज माने होता है खो देना, खोने के लिए देमसेल्व्स अपने आप को, अमंग अदर थिंग्स दूसरी चीज़ों के बीच में। Long long ago among other things, lost long ago, यानी देखिए एक जो चीज़ें हैं, अब देखिए कि यहाँ चीज़ें अंदर आती हैं, टू लूज देमसेल्व्स अपने आप को खोने के लिए, अमंग अदर थिंग्स दूसरी चीज़ों के बीच में, और वो जो दूसरी चीज़ें हैं वो खुद भी लॉस्ट लॉन्ग एगो बहुत समय पहले अपने आप को खो चुकी हैं, अमंग अदर थिंग्स दूसरी चीज़ों के बीच, लॉस्ट लॉन्ग एगो जो खुद पहले बहुत पहले खोई थी। यानी यहाँ जो चीज़ें आती हैं वो अपने आप को खो देती हैं उन चीज़ों के बीच जो खुद बहुत पहले खोई थी, और जो खुद बहुत पहले खोई थी वो भी उन चीज़ों के बीच में खोई थी जो उनसे पहले बहुत पहले खोई थी। तो यहाँ आकर चीज़ें अपने आप को खो देती हैं, इसलिए कभी बाहर नहीं जा पाती। देखिए लेम वॉन्डरिंग काउज, अब देखिए क्या क्या चीज़ें हैं इस घर में। बड़ा सा घर होता है तो उसमें सिर्फ इंसान ही नहीं रहते, उसमें क्या होता है, जानवर भी होते हैं। तो लेम वॉन्डरिंग काउज, लेम माने लंगड़, लड़, लंगड़ाती हुई, लंगड़ी, वॉन्डरिंग घूमती हुई, काउज मीन्स गायें, फ्रॉम नोवेयर यानी ना जाने कहाँ से आ जाती हैं घर में। Have been known to be tethered, given a name, encouraged. Have been known मतलब कि ज्ञात है, उनके बारे में ये जाना जाता है। टू बी टीथर्ड, टीथर्ड माने पगहे में बांधना, रस्सी में बांधना, यानी आती आ गई कहीं से घूमती हुई, उनको घर के लोगों ने रस्सी में बांध लिया। गिवन अ नेम, उस गाय को एक नाम दे दिया। गाय तो भाई हमारे यहाँ बहुत पूज्य मानी जाती है, गाय हमारी माता है, हम उसको सुबह आती है गाय माता तो हम उसको रोटी देते हैं, पहली रोटी जो सेकते हैं वो गाय के लिए ही सेकते हैं हम। तो अब गाय माता कहीं से आ गई घूमती हुई तो उसको बस टीथर्ड पगहे में बाँध लिया, गिवन अ नेम, उसको एक नाम दे दिया। गाय, हम अक्सर हमारे यहाँ गाय का नाम होता है, अक्सर हम उसको गौरी बुलाते हैं, कुछ भी नाम रख ले देते हैं अपनी गाय का, गाय को बहुत प्यार करते हैं। गाँव में तो अक्सर, अब शहरों में तो हम लोगों के पास नहीं है गा, गाय, लेकिन जब हम गाँव में रहते थे तो हमारे घर में गाय होती थी, उसका नाम होता था, उसके बछड़े के साथ हम लोग खेलते थे, क्या खूबसूरती होती थी। <clears throat> मिस करते हैं उस चीज़ को। लेकिन यहाँ आज A.K.Ramanujan ने याद दिलाया तो फिर से याद आ गया। Known to be tethered, given a name, तो उसको पगहे से बाँध लिया, गिवन अ नेम, एक नाम दे दिया गया। एनकरेज्ड, उसको प्रोत्साहित किया गया टू गेट प्रेग्नेंट, यानी कि वो माँ बने, इन the broad day light, यानी खुले दिन की रोशनी में उसको प्रेग्नेंट होने के लिए प्रोत्साहित किया गया। Of the broad daylight of the street, गली में, खुले में दिन के समय, अंडर the elders supervision, जो बड़े लोग हैं उनके सुपरविज़न में, उनके देख रेख में प्रोत्साहित किया गया। The girls hiding, लड़कियाँ छिप जाती हैं बिहाइंड विंडोज़, खिड़कियों के पीछे, विद होल्स इन देम, उनमें, और उन खिड़कियों में क्या होते हैं, छेद होते हैं, तो उनके पीछे लड़कियाँ जो घर की होती हैं वो छिप जाती हैं। अनरेड लाइब्रेरी बुक्स, और दूसरी चीज़ और देखिए क्या है घर में, तो देखिए इतने सारे लोग हैं, गाय हैं, बड़े लोग हैं, लड़कियाँ हैं, तो सबका अलग-अलग आपने पोजीशन देखी कि बड़े लोगों का ये सुपरविज़न में सारे काम होते हैं, लड़कियाँ हैं तो वो खिड़कियों के पीछे छिप जाती हैं। और अनरेड लाइब्रेरी बुक्स, और उस बड़े से घर में क्या है, कुछ लोग हैं जो पढ़ने वाले हैं, लाइब्रेरी गए, वहाँ से बुक्स इश्यू करा लाए, लेकिन पढ़ने का समय नहीं मिला तो वो अनरेड हैं, बिना पढ़ी हुई लाइब्रेरी की बुक्स हैं, किताबें हैं। यूजुअली, प्रायः, mature in two weeks and begin to lay a row. Usually प्रायः मैच्योर, जो बड़ी हो जाती हैं, मैच्योर हो जाती हैं, इन टू वीक्स, दो हफ्तों में। तो जो किताबें हैं, अभी हम मैच्योर होने से मतलब कि वो पुरानी हो जाती हैं, दो वीक पहले लाइब्रेरी से इश्यू कराई गई तो वो पुरानी हो गई। एंड बिगिन, और शुरू कर देती हैं, टू ले, ले माने देना, सेना, और रो, रो होती है पंक्ति।
Row of little eggs, little छोटे छोटे अंडों की इन the ledgers. Laser होती हैं जो बही खाता होता है कि किताब कब इश्यू की गई, कब इसको लौटाना है, नहीं लौटाया तो फाइन लगेगा। तो लेजर्स फॉर फाइन्स, फाइन जुर्माना। तो जहाँ बही खाते में लिखा होता है कि इतना जुर्माना लगा, वहाँ पर छोटे छोटे अंडे होते हैं। किसके होते हैं? वो दीमक लग जाती है उन में, जो किताबें हैं पुरानी हैं रखी रखे उनमें दीमक लग जाती है, कीड़े लग जाते हैं, तो उनके छोटे छोटे अंडे आपने देखा होगा किताबों में, पुरानी किताबों में अक्सर दिख जाते हैं आपको बहुत छोटे छोटे अंडे। तो इन किताबों में जो रोज़ हैं, पंक्तियाँ हैं ऑफ लिटिल एग्स, छोटे छोटे अंडों की, इन the ledgers, बही खातों में, यानी जहाँ खाता एक कागज़ होता है ना, पीछे लिखा होता है कि किताब कब इश्यू हुई, कब लौटानी है। एज सिल्वर फिश, जबकि वो जो दीमक है, सिल्वर फिश, दीमक या फिर जो छोटे छोटे कीड़े होते हैं, आपने देखा होगा गोल्डन से कीड़े भी होते हैं, किताबों में लग जाते हैं, आपने देखा होगा सफ़ेद रंग के गोल्डन से कीड़े होते हैं, तो वो सिल्वर फिश उसके लिए भी आता है और आप दीमक के लिए भी कह सकते हैं, दीमक जैसे कीड़े। In the old man's office room, यानी घर में जो बुज़ुर्ग हैं, बूढ़े हैं, उनके ऑफिस रूम में ब्रीड माने पैदा करते हैं, डायनेस्टीज मीन्स वंश, अपनी वंशावली पैदा करते हैं, यानी जो, क्योंकि आदमी बूढ़ा है तो उसका ऑफिस भी पुराना है, ऑफिस पुराना है तो उसमें पुरानी पुरानी चीज़ें होंगी, पुरानी पुरानी किताबें होंगी, कागजात होंगे, डॉक्यूमेंट्स होंगे, तो उनमें जो सिल्वर फिश हैं, जो कीड़े हैं या जो दीमक हैं, उनकी भी पीढ़ियाँ गुजर गईं, यानी एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी पैदा हुई, तीसरी पीढ़ी पैदा हुई, तो उनके भी डायनेस्टीज़ वहाँ पर फल फूल रहे हैं, वंश उनके फल फूल रहे हैं, ब्रीड डायनेस्टीज़, तो वो अपनी वंशावलियाँ पैदा करते हैं। Among the long legal words, ये देखिए एलिटरेशन है, बहुत सारे एलिटरेशन आपको इसमें मिलेंगे, पहले भी लॉन्ग लॉन्ग एगो एलिटरेशन का एग्जाम्पल था, यहाँ पर फिर लॉन्ग लीगल वर्ड्स, तो लंबे लीगल मीन्स जो कानून से संबंधित वर्ड्स, शब्द होते हैं, तो घरों में डॉक्यूमेंट्स रखे रहते हैं, कागजात होते हैं, घर के कागजात होते हैं, या कोई मुकदमा चला किसी के ऊपर उसके कागजात होते हैं, ज़मीन के कागजात होते हैं, तो वो लीगल वर्ड्स, लीगल डॉक्यूमेंट्स, तो उन लीगल डॉक्यूमेंट्स में घर जो पुराने रखे होते हैं उनमें सिल्वर फिश की वंशावलियाँ, ये उनका वंश चल रहा है, कई पीढ़ियाँ उनकी उसमें रह रही हैं। इन the succulence, succulence होता है रसीलापन, और क्या है रसीलापन उसमें रह रही हैं वो उनकी पीढ़ियाँ सिल्वर फिश की। Of Victorian parchment, Victorian means Victorian period के, पार्चमेंट क्या होता है, चमड़े का कागज़। पहले आ, विक्टोरियन पीरियड में एक चमड़े का कागज़ भी होता है जिस पर लिखे होते थे तो उसमें जो दीमक रह रही हैं, उनमें उनको तो बड़ा अच्छा लग रहा है सक्यूलेंस उनको रस मिल रहा है तो उस रस को खाकर, उस चमड़े को खाकर, विक्टोरियन ज़माने का जो चमड़े का कागज़ है उसको खाकर, उसका आनंद लेकर वो पीढ़ियाँ आगे बढ़ रही हैं। Neighbours dishes brought up neighbours यानी पड़ोसियों के डिशेस माने बर्तन, डिश दोनों चीज़ होती हैं, बर्तन भी होते हैं और जो खाने की व्यंजन है वो भी होते हैं। तो नेबर्स डिशेस ब्रॉट अप पड़ोसियों के व्यंजन या फिर उनकी थालियाँ ब्रॉट अप लाए जाते हैं with the greasy sweets with माने साथ में द ग्रीसी स्वीट्स यानी जो चिकनाई वाले मिठाइयाँ हैं they made जो उन्होंने बनाई थी ऑल नाइट सारी रात द डे बिफोर यस्टरडे यानी परसों। यस्टरडे कल होता है और द डे बिफोर यस्टरडे परसों। तो उन्होंने जो परसों मिठाइयाँ बनाई थी ग्रीसी यानी ऑयली जिनमें कि खूब सारा घी होता है, हमारे भारत में जो कुछ भी बनता है हमारे घरों में, उसमें खूब सारा घी होता है। कोई भी त्यौहार हो, हमारे यहाँ घी का बहुत प्रयोग होता है, खूब चिकनाई खाते हैं हम लोग। तो वो सारी मिठाइयों के साथ जो बर्तन आए नेबर्स डिशेस ब्रॉट अप यानी नेबर की पड़ोसियों के जो थालियाँ हैं, जो बर्तन हैं, वो लाए गए विद the greasy sweets यानी चिकनाई वाली मिठाइयों के साथ they made जो उन्होंने बनाए थे ऑल नाइट सारी रात द डे बिफोर यस्टरडे यानी कि परसों। और बनाए किस लिए थे? फॉर द वेडिंग एनिवर्सरी यानी शादी की सालगिरह के लिए ऑफ़ अ गॉड एक देवता की। तो हमारे यहाँ हम लोग देवताओं की शादियों को मनाते हैं ना। जैसे तुलसी शालिग्राम का विवाह होता है देवोत्थान एकादशी को होता है तो हम उसको मनाते हैं। तो हमारे जो देवी देवता हैं, जैसे हमारे कन्हैया जी पैदा होते हैं तो हम उनका जन्मदिन मनाते हैं जन्माष्टमी को, या फिर हमारे रामचंद्र जी पैदा होते हैं तो हम रामनवमी को उनका जन्मदिन मनाते हैं। तो खूब सारे मीठे बनते हैं, पकवान बनते हैं और आपस में बांटे जाते हैं। तो ऐसे ही इस घर में जो मिठाइयाँ लाई गईं पड़ोसी के घर से, वो थाली आई और वो मिठाइयाँ जो बनी थी किसी देवता की शादी की सालगिरह को मनाने के लिए बनी थी। तो ये भारतीय संस्कृति का एक अंग है, ऐसा होता है हमारे यहाँ घरों में कि पड़ोस में मिठाइयाँ बांटी जाती हैं उत्सवों पर, त्योहारों पर। बहुत अच्छी तस्वीर है ये और ख़ासकर ग्रामीण अंचल की तस्वीर है ये।
Never leave the house never कभी नहीं लीव छोड़ते the house उस घर को दे एंटर जिसमें वो प्रवेश करते हैं। तो ये भाई पड़ोसी लोग मिठाई दे गए, उसके साथ थाली दे गए तो हम थाली लौटाने की कोई हमें जल्दी नहीं होती। हम आराम से उस थाली को भी रखे रहते हैं, मिठाई भी खा लेते हैं और थाली को भी रखे रहते हैं। जब हमारे यहाँ कुछ होता है तो हम उन एक थाली भर के उनके यहाँ घर पहुँचा देते हैं तो वो हमारी थाली को आराम से रखे रहते हैं। तो never leave the house they enter तो कभी नहीं छोड़ते उस घर को। जो डिशेस हैं, जो बर्तन हैं, वो कभी नहीं छोड़ते उस घर को जिसमें वो घुसते हैं, प्रवेश करते हैं। लाइक the servants जैसे कि नौकर होते हैं, वो एक घर में जब घुसते हैं तो वो फिर उस घर को छोड़ते नहीं हैं। हालाँकि आजकल जो चलन है उसमें तो नौकरों को लोग बदलते रहते हैं, लेकिन जो बड़े परिवार होते थे उनमें क्या होता था, पीढ़ी दर पीढ़ी जो सर्वेंट्स, वो सर्वेंट्स क्या घर के सदस्य की तरह ही होते थे। कुछ लोग जैसे हमारा पानी भरते थे या फिर हमारी सफाई करते थे, तो वो एक घर के सदस्य की तरह ही होते थे, वो कभी बदले नहीं जाते थे, वो विश्वास पात्र होते थे। और आज का जो ज़माना है, जैसे देखते हैं कि भाई नौकर ने मर्डर ही कर दिया, घर वालों को लुटवा दिया नौकर ने, अक्सर जो घर में वारदातें होती हैं उनमें नौकर शामिल पाए जाते हैं। तो ऐसा नहीं होता था, वो जो नौकर होते थे वो नौकर नहीं होते थे, बल्कि वो घर के सदस्य की तरह पीढ़ी दर पीढ़ी काम किया करते थे। तो और वैसे ही उस खाते पीते थे, जैसे किसान के घर में जो अनाज होता था उसमें से उनको भी शेयर दिया जाता था, वो खूब गठरी भर के अनाज लेके जाते थे। तो like the servants and the phonographs, तो जो नौकर जैसे कि वो जब प्रवेश करते हैं घर में तो फिर निकलते ही नहीं हैं। और द फोनोग्राफ्स, फोनोग्राफ्स पहले चलते थे, उसमें एक मतलब जो म्यूज़िक प्लेयर होता था वो फोनोग्राफ्स होता था और वो चलता था। आपने पुरानी फिल्मों में देखा होगा, अक्सर दिखाया जाता है, एक गोल सा उसका स्पीकर होता था और घरों में चलता था फोनोग्राफ, उसमें गाने बजते थे। तो वो जो फोनोग्राफ है घर में आता था तो फिर निकलता नहीं था। आज भी मेरे पास मेरा पुराना रेडियो रखा हुआ है जो मैं बचपन में जिसमें गाने सुनती थी। अब जबकि उसका कोई यूज़ नहीं है, अब तो मोबाइल में चलते हैं गाने, हमारे म्यूज़िक सिस्टम में चलते हैं, टीवी है, यूट्यूब है, सब कुछ है, लेकिन जिस रेडियो से मैं गाने सुनती थी बचपन में तो वो मेरे पास अभी भी रखा हुआ है। तो लोग रखते हैं उन चीज़ों को, पुरानी चीज़ों से लगाव होता है। तो ऐसे ही जो फोनोग्राफ हैं वो घर में आते हैं और निकलते नहीं हैं।
The epilepsies in the blood और ऐसे ही एपिलेप्सी होती हैं। एपिलेप्सी क्या होता है? मिर्गी का रोग होता है। इन द ब्लड वो खून में होता है और आसानी से नहीं निकलता। आपने देखा होगा कि मिर्गी का जो रोग है, कुछ और भी ऐसी बीमारियाँ हैं जो पीढ़ी दर पीढ़ी चलती हैं। अगर घर में माँ बाप को एपिलेप्सी थी तो अक्सर उनके बच्चों में ये आ जाता है रोग। तो वो आसानी से खून को नहीं छोड़ती। खून के जो रिश्ते होते हैं, उनमें कुछ बीमारियाँ हेरेडिटरी चलती हैं, आनुवांशिक रोग कहलाते हैं। तो जैसे वो जो एपिलेप्सीज हैं, वो खून को नहीं छोड़ती, आनुवांशिक जो बीमारियाँ हैं, वो लोगों को नहीं छोड़ती। वो एक बार घुसती हैं घर में तो फिर नहीं निकलती। और क्या चीज़ है? सन्स इन लॉ दामाद, घर जमाई होते हैं कुछ लोग। तो जो दामाद हैं, घर जमाई हैं who quite forget जो बिल्कुल भूल जाते हैं their mother's अपनी सासू माँ को। तो घर में घुस गए दामाद और वो उनको ये तो इस बात से कोई लेना देना नहीं होता कि उनकी सासू माँ ज़िंदा है, मर रही है, क्या है, उसका क्या हाल है। तो उसका हाल चाल वो नहीं लेते, उस, उसके जीने मरने से उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वो क्वाइट फॉरगेट their mothers. या फिर यहाँ मदर्स कहा है तो ये भी दूसरा हो सकता है कि सन्स इन लॉ जो कि इस घर में आ गए हैं, अपने ससुराल में आ गए हैं और अपनी माँओं को भूल गए हैं, ये भी इसका अर्थ हो सकता है क्योंकि मदर्स दिया हुआ है, मदर्स इन लॉ नहीं दिया हुआ, तो दोनों ही अर्थ इसके हो सकते हैं। Who quite forget their mothers, जो अपनी माँओं को एकदम भूल जाते हैं ससुराल में बसने के बाद। बट स्टे, लेकिन रहते हैं टू चेक, चेक करने के लिए, देखने के लिए अकाउंट्स, खातों को, यानी पैसे खातों में कितना है माँ के पास, या फिर अगर सासू माँ का जिक्र है तो सासू माँ के पास अकाउंट में कितना पैसा है, कितना पैसा आ रहा है, क्योंकि आता रहता है ना बड़े बूढ़ों के खातों में, या पेंशन मिल रही है या फिर खेती बाड़ी का जो पैसा है वो आता रहता है। तो वो अकाउंट चेक करने के लिए, खाता चेक करने के लिए तो वो ठहरे रहते हैं। और टीच अरिथमेटिक टू नीसेस, या फिर अर्थमेटिक पढ़ाते हैं, अंक गणित पढ़ाते हैं टू नीसेस, भतीजियों के लिए, उस काम के लिए तो वो ठहरे रहते हैं, लेकिन माँ को भूल जाते हैं या सासू माँ को भूल जाते हैं। आगे है और the women, या फिर महिलाएँ, who come, जो कि आती हैं एज वाइफ्स, पत्नियों के रूप में। तो बाकी जो महिलाएँ घरों में आती हैं वो तो चली जाती हैं, है ना, बेटियाँ पैदा होती हैं, बहनें पैदा होती हैं, दूसरे घरों में चली जाती हैं, लेकिन वो जो महिलाएँ एज वाइफ्स, जो पत्नियों के रूप में आती हैं घर में, वो कभी नहीं जाती। वो जो तलाक का कंसेप्ट है वो तो हमारे यहाँ था ही नहीं। भारतीय संस्कृति में तलाक का कोई कंसेप्ट नहीं था, शादी का जो बंधन था वो हमेशा के लिए होता था, तलाक नहीं होता था, शादी कभी नहीं टूटती थी। तो ये बात बता रहे हैं कि रामानुजन कि जो महिलाएँ who come as wives, जो पत्नियों के रूप में आती हैं, वो कभी नहीं जाती। फ्रॉम हाउसेस, घरों से आती हैं, ओपन जो कि खुले होते हैं, ऑन वन साइड एक ओर, टू राइजिंग सन्स उगते हुए सूरज के लिए, ऑन अनदर और दूसरी ओर टू the setting ढलते हुए सूरज के लिए। तो भारतीय घरों की बनावट आपने देखी होगी। भारत में जो घरों को पसंद किया जाता है सबसे ज़्यादा पूरब मुखी घरों को पसंद किया जाता है। यानी जब सूरज निकले तो सूरज की किरणें हमारे दरवाजे पर गिरें, जब सूरज डूबे तो जो आ, सूरज डूबते हुए सूरज की किरणें हमारे जो पीछे का अहाता है, आँगन है, उधर गिरें। तो घर इसी तरीके से गाँव में बनते हैं, खुले हुए घर होते हैं, बंद ये जो अपार्टमेंट की कल्चर है ये तो शहरों में है, अब भारत में होने लगी है, लेकिन भारत में ऐसे घरों को बिल्कुल पसंद नहीं किया जाता था जो बंद हों। खुले घर होते थे जिनमें आँगन होता था, जिनमें सुबह उगते हुए सूरज की किरणें पड़ती थीं, शाम को डूबते हुए सूरज की भी किरणें पड़ती थीं। तो ऐसे घरों से ये महिलाएँ आती हैं जिनका एक दरवाज़ा उगते हुए सूरज के लिए होता है, दूसरा दरवाज़ा डूबते हुए सूरज के लिए होता है। एकस्टम्ड, ये अभ्यस्त होती हैं। ये जो महिलाएँ होती हैं, भारतीय महिलाएँ अभ्यस्त होती हैं टू वेट, इंतज़ार करने की। Accustomed to wait and to, ये जो वील्ड है, ये मुझे वील्ड जो है गलत छपा हुआ है यहाँ पर, क्योंकि वील्ड तो कोई शब्द ही नहीं है। आप डिक्शनरी में देखिएगा, कोई शब्द नहीं है V I E L D करके, यहाँ Y I E L D होना चाहिए, है ना। यील्ड शब्द तो होता है Y I E L D, जिसका मतलब होता है सरेंडर करना, समर्पित करना। तो जो अभ्यस्त होती हैं इंतज़ार करने की, एंड टू यील्ड और समर्पित करने की, टू मॉनसून जो मौसम है, बरसात का मौसम है, उसके प्रति इन द माउंटेन्स कैलेंडर, पर्वतों के कैलेंडर में। यानी ये कहने का मतलब ये है कि जो भारत का किसान परिवार होता था वो पूरी तरीके से जो भारत का मौसम है उस पर निर्भर होता था। गर्मी, बरसात, जाड़ा, तो हर तरीके के मौसम के प्रति जो महिलाएँ हैं वो एकस्टम्ड होती थीं, वो अभ्यस्त होती थीं।
उनको काम करने की आदत होती थी। आज तो भाई हम लोग जो शहरों में आ जाते हैं, वो तो धूप में निकलने से ही डरते हैं। निकलेंगे भी तो इतना बाँध बूंद के और काला चश्मा लगा के तब जाके निकलेंगे या फिर एसी गाड़ियों में निकलेंगे। लेकिन आप गाँव में किसान महिलाओं को देखिए, गर्मी में वो फ़सल काट रही होती हैं गेहूँ की फ़सल कितनी गर्मी हो रही होती है, बैसाख में कटती है। तो वो सब इस चीज़ के अभ्यस्त होते हैं, वो मौसम को फेस करते हैं, उसके मतलब उसके सामने अपने आप को यील्ड कर देते हैं मतलब उसको समर्पित करते हैं खुद को। जो भी कैलेंडर है, कैलेंडर पूरे साल का कैलेंडर है तो इसमें कभी सर्दी आती है, बरसात आती है, गर्मी आती है तो वो उसके प्रति समर्पित होती हैं। कौन? जो महिलाएँ वाइव्स के रूप में घरों में प्रवेश करती हैं। Beating through the hanging banana leaves. Beating through यानी जो आवाज़ होती रहती है, शोर होता रहता है, द हैंगिंग लटकती हुई बनाना लीव्स, केले की पत्तियों में से होकर। तो वैसे तो बनाना पूरे भारत में मिलता है, भारत में क्या पूरे संसार में मिलता है, लेकिन जो साउथ इंडिया है वहाँ पर बनाना का केले के जो रोल है, केले के पत्तों का जो रोल है वो ख़ास है। वो केले के पत्ते पर रखकर भोजन खाया जाता है। तो यानी वो जो परिवार है जिसकी ज़िक्र कर रहे हैं A.K.Ramanujan, एक साउथ इंडियन परिवार का, तो उसमें जो केले के पत्ते हैं वो भी अपना महत्व रखते हैं। तो जो आवाज़ें आती रहती हैं केले के पत्तों में से होकर, जो कि लटके हुए हैं, लटके हुए केले के पत्ते, वो उनकी अभ्यस्त होती हैं। उनके मायके में भी वो केले के पेड़ होते हैं, उनके ससुराल में भी वो केले के पेड़ होते हैं। तो वो उस सब एनवायरनमेंट की जिसमें केले के पत्ते हैं उसकी वो अभ्यस्त होती हैं। तो ये सारी चीज़ें वो बताई कवि ने जो कि घरों में आती हैं और कभी जाती नहीं हैं, है ना। एक बार आई तो बस घर में ही रहती हैं, जैसे कि वाइफ्स का नाम लिया, वो भी घरों में ही रहती हैं। अब एक चीज़ उन्होंने जिक्र किया कि जो जाती हैं, देखिए, एंड ऑल्सो एनीथिंग, और कोई चीज़ दैट गोज आउट, जो बाहर जाती है वो विल कम बैक, वापस आ जाएगी, है ना, बाहर गई और वापस आ जाएगी, प्रोसेस्ड, प्रोसेस होकर, यानी एक प्रक्रिया से गुजर कर वो वापस आ जाएगी, एंड ऑफन, और अक्सर, विद लॉन्ग बिल्स अटैच्ड, उसके साथ में लंबे बिल भी अटैच्ड माने जुड़े हुए होंगे। तो ये जो तीनों लाइंस हैं ये दिखाती हैं भारत के घरों से, भारतीय किसान कपास की खेती करते थे और वो जो कपास होती थी कॉटन, वो यहाँ से लद कर, भारत के घरों से लद कर, बड़ा आ, काम वैसा होता है, बड़ा, वैसे तो किसान के सारे ही काम मुश्किल भरे होते हैं, आ, बहुत मेहनत लगती है। कपास के जो खेती होती है उसमें एक एक सीड का जब फटता है, उसका फूल खिलता है कपास का, तो एक एक फूल को चुनती हैं महिलाएं हमारे घरों की, और उस, उन फूलों को फिर घर लेकर आती हैं, फिर उसमें से बिनौले निकालती हैं। अभी तो ये काम सारे मशीनों द्वारा फैक्ट्रियों में होते हैं, लेकिन जिस वक्त का ये पोएम है लिखी गई है उस वक्त घरों में काम होता था। सारा कपास बीन बीन के लाती थी महिलाएं, फिर उनसे बिनौले निकालती थीं, और वो कपास क्या होता था, गोज आउट, बाहर चला जाता था। कहाँ? इंग्लैंड चला जाता था। सारा कपास यहाँ से बहुत सस्ते में, भारतीय किसानों की इतनी मेहनत को सस्ते में ख़रीद ले जाते थे अंग्रेज़ लोग। और फिर वहाँ जो मिलें होती थीं इंग्लैंड में, कपड़ा मिलें होती थीं, भारत का सस्ता कपास वहाँ मिलों में जाके कपड़ा बनता था, और जब यहाँ आके फिर उसे ही को कपड़े को बेचा जाता था तो बहुत महंगा बेचा जाता था। यानी दो तरीके से लूटा जाता था उसको, दोहरी लूट हो गई। हमारा कपास तो सस्ता खरीद लिया और अपना जो कपड़ा था वो बहुत महंगा बेचा जाता था। तो यही बात इन्होंने कही, विद लॉन्ग बिल्स अटैच्ड, उसके साथ लंबे बिल जुड़े होते हैं। चीज़ हमारे यहाँ से बाहर गई, फिर प्रोसेस होके आई, वापस आई, और साथ में उसके जुड़े हुए थे लंबे लंबे बिल। लाइक जैसे कि द हुप्ड बेल्स, हुप्ड माने जो गोल छल्ले से मेटल का या जो रस्सी से बंधे हुए बेल्स माने गांठें या गठरियां ऑफ कॉटन, रुई की, तो रस्सी से बंधी हुई गठरियां रुई की। शिप्ड ऑफ, जिनको शिप के द्वारा भेजा जाता था, पानी के जहाज़ों से भेजा जाता था, टू इनविजिबल मानचेस्टर्स, इनविजिबल जिनको हम नहीं देख सकते थे, हम तो वही इंडिया में रहते थे, हम नहीं थे, हमारे पूर्वज तो थे, हमारे बाप दादे तो थे। तो इनविजिबल मानचेस्टर्स, मानचेस्टर इंग्लैंड में वो जगह है जहाँ पर कपड़े की मिलें चलती थीं। आ, हमारे यहाँ से जो कॉटन जाता था वो मानचेस्टर जाता था, वो मानचेस्टर की कपड़े की मिलों में कपड़ा बन के आता था। तो वो हमारे लिए इनविजिबल था, हमें नहीं दिखाई देता था। वहाँ चली जाती थी हमारी जो गठरियाँ थीं कॉटन की, रुई की। एंड ब्रॉट बैक, और वापस आती थीं मिल्ड, यानी मिल में कपड़ा बन के, एंड फोल्डेड, और तह होके, तो अच्छे से कपड़ा बन के और फोल्ड होके वो वापस भारत आ जाता था कॉटन। फॉर अ प्राइस, एक कीमत के लिए, cloth for our days middle class loins and muslin for our richer nights.
तो फॉर अ प्राइस यानी एक कीमत लग जाती थी उसकी, हमारी कॉटन की तो कोई कीमत ही नहीं थी हाँ क्योंकि हमारी मेहनत की कोई कीमत नहीं थी। बार बार जब भी ज़िक्र आता है उस वक्त का तो एक टीस हमारे मन में उठती है कि देखिए कितनी मेहनत हमारे किसान करते थे, उनको भरपेट भोजन भी नहीं मिलता था। अगर आप एक बार प्रेमचंद को पढ़ लेना तो आपके आँखों में आँसू छलक आएँगे कि कितनी मेहनत हमारे किसान करते थे और वो सारा अनाज इंग्लैंड चला जाता था। बेचारे वो भूखे रहते थे दिन रात मेहनत करने वाले किसान। वही हाल कॉटन पैदा करने वाले किसानों का था। मतलब उन, उनका सारा कॉटन इंग्लैंड चला जाता था और फिर वो इंग्लैंड से कपड़ा बन के हमारे यहाँ आता था और हमको वही कपड़ा इतना महँगा मिलता था। फॉर अ प्राइस क्लॉथ एक कीमत के लिए क्लॉथ कपड़ा फॉर आर डेज़ हमारे दिन के समय पहनने के लिए। Middle class loins middle class की जो लॉइन मतलब वो जो पहनते हैं धोती पहनते हैं, कमर का पे पहनते हैं, लंगोटी पहनते हैं तो कमर पे जो बांधने वाला कपड़ा है वो लॉइंस का कहा जाता है। तो मिडिल क्लास की कमर ढकने के लिए वो कपड़ा आता था। And muslin for our richer nights और ये जो मसलिन है बोलते हैं मलमल को, तो मलमल आता था फॉर आर रिचर नाइट्स, जो हमारी रिचर नाइट्स, जो रिच लोगों की नाइट्स हैं, यानी जो अमीर लोग हैं उनको, उनकी रातों के लिए, उनके पहनने के लिए क्या आता था, मलमल आता था। तो भाई हमारे गरीब लोग तो ख़रीद ही नहीं सकते थे उन, तो रिच लोगों की रातों के लिए मलमल का कपड़ा आता था, सब कुछ इंग्लैंड से आता था। लेटर्स मेल्ड, ख़त जो कि भेजे जाते थे, जो पत्र भेजे जाते थे, तो जो पत या फिर जब ये जो लिखा गई है कहानी तब तक तो खूब पत्र भेजे जाते थे, आजकल तो मेल भेजे जाते हैं आ, या फिर फ़ोन किए जाते हैं। आ, ये कह रहे हैं लेटर्स मेल्ड, जो भी पत्र भेजे जाते हैं, हैव अ वे, उनका एक तरीका होता है, एक रास्ता होता है, ऑफ फाइंडिंग पाने का, देयर वे अपना रास्ता, बैक वापस, विद मैनी बहुत सारे रीडायरेक्शंस पुनः निर्देशों के साथ। तो लेटर्स पे क्या होता था, अक्सर गलत पता लिख जाता था तो लेटर घूमता रहता था, तो उसको रीडायरेक्ट किया जाता था, पुनः उस पर एड्रेस करके दूसरी जगह भेजा जाता था। With many redirections to wrong addresses, गलत पतों पर।
एंड रेड इंक मार्क्स और लाल स्याही के निशान अर्नड जो कि उन पर लगा दिए जाते थे। अर्न माने कमाना है और यहाँ कमाना नहीं हुआ, यहाँ हुआ लगाना। तो जो उन पर लगा दिए जाते थे इन तिरुवेला एंड सियालकोट। तो तिरुवेला में और सियालकोट में। तो ये जो आ, सियालकोट है ये तो पाकिस्तान में है। आ, अब क्योंकि ये 1929 में पैदा हुए थे A.K.Ramanujan, तब तक तो आ, पाकिस्तान और भारत एक ही थे। तो उनका कहना है कि जो लेटर है वो घूमता रहता है और जहाँ जहाँ जाता है वहाँ उस पर लाल स्याही के निशान लग जाते हैं क्योंकि उस पर पता गलत लगा हुआ है। And ideas behave like rumours once casually mentioned somewhere they come back to the door as prodigies. अच्छा, ये जो लेटर्स हैं ये उन बच्चों का भी सिंबल हो सकते हैं जो कि अपने घर से जाते हैं और जब वापस आते हैं तो उनके ऊपर उस दुनिया के मार्क्स होते हैं। जैसे इन्होंने बताया रेड इंक मार्क्स, जो उस, ये तो बताया लेटर के लिए कि उस लिफाफे पे लगे होते हैं रेड इंक के मार्क्स, लेकिन जो बच्चे अपने घरों से जाते हैं और जब वो वापस आते हैं तो उनके ऊपर उस दुनिया के मार्क्स लगे होते हैं जहाँ वो रहकर आते हैं। तो उस सारी दुनिया के मैनर्स वो सीख के आते हैं, अपने परिवार से निकलकर जब जाते हैं और सारी दुनिया में घूम कर आते हैं। तो ये जो लेटर्स हैं वो उन बच्चों के भी सिंबल्स हैं। And ideas behave like rumours, तो आइडियाज़ माने विचार, बिहेव व्यवहार करते हैं, लाइक र्यूमर्स, र्यूमर्स होती हैं अफवाहें, विचार अफवाहों की तरह व्यवहार करते हैं। वंस एक बार, कैजुअली, कैजुअली मीन्स यूँ ही, एवं ही, पंजाबी बोलते हैं एवं ही, तो और हम बोलते हैं यूँ ही, वैसे ही। तो वंस कैजुअली मेंशन, तो एक बार उनको यूँ ही मेंशन कर दिया गया, उनका उल्लेख कर दिया गया समवेयर कहीं। They come back, वो वापस आते हैं टू the door दरवाजे पर, एज प्रोडिजीज। प्रोडिजी एक ऐसे व्यक्ति को कहा जाता है जिसके अंदर मतलब बड़ी आश्चर्यजनक क्षमताएँ होती हैं, अच्छी क्षमताएँ होती हैं। तो जैसे कि मैंने ऊपर बताया था कि वो जो लेटर है वो सिंबल है उन बच्चों का जो अपने घर से जाते हैं तो वापस आते हैं एज प्रोडिजीज। तो वो जो आइडिया है ऊपर वाला वो यहाँ भी चल रहा है, विचारों के लिए भी चल रहा है कि विचार जो जाते हैं तो जो बच्चे जाते हैं, लोग बाहर जाते हैं तो वो यहाँ से विचार लेकर जाते हैं, यहाँ से मैनर्स लेकर जाते हैं अपने परिवार से में जो उनको शिक्षा दीक्षा दी जाती है, उनके अपने थॉट्स होते हैं, उनकी आइडियोलॉजीज होती हैं, उनके मैनर्स होते हैं। और जब वो लौट कर आते हैं तो वो कैसे लौट कर आते हैं? एज प्रोडिजीज मतलब कि वो एक अलग ही कुछ बनकर आते हैं। उसको शुद्ध हिंदी में अगर बोला जाए तो विलक्षण बोला जाता है, जो प्रोडिजी होता है, विलक्षण क्षमताओं वाला व्यक्ति होता है। तो वो विलक्षण बनकर आते हैं, वो खास बनकर आते हैं, वो कुछ विशेष बनकर आते हैं, स्पेशल बनकर लौटते हैं। Born to prodigal fathers, born जो पैदा हुए हैं टू प्रोडिगल फादर्स। प्रोडिगल वो होते हैं जो फिजूल खर्च होते हैं, तो फिजूल खर्च पिताओं की पैदाइश है वो। विद आइज, उनकी जो आँखें होती हैं, that vaguely, vaguely माने अस्पष्ट रूप से, लुक दिखती हैं, लाइक our own, हमारे जैसी। तो अस्पष्ट रूप से हमारे जैसी क्यों दिखती हैं? क्योंकि उन पर उस बाहरी दुनिया का प्रभाव पड़ चुका होता है जहाँ से वो होकर आए हैं। लाइक like, जैसे कि what uncle said, जो कि चाचा जी ने कहा था the other day, पिछले दिन कल ही जो चाचा जी कह रहे थे, क्या कह रहे थे? दैट के एवरी प्लोटिनस, हर प्लोटिनस, प्लोटिनस एक यूनानी लेखक था, दार्शनिक था। We read, जो हम पढ़ते हैं, हर यूनानी दार्शनिक जो हम पढ़ते हैं, हर प्लोटिनस को जो मैं हम पढ़ते हैं, इज़ वो है, व्हाट जो कुछ, सम अलेक्जेंडर, किसी अलेक्जेंडर ने, किसी सिकंदर ने लूटेड, लूटा था, between the malarial rivers, between means बीच में, द मलेरियल्स यानी मलेरिया फैलाने वाली रिवर्स नदियों के बीच में। तो ये जो रेफरेंस है वो पंजाब की नदियों का है। अलेक्जेंडर आया था 326 बीसी में यहाँ पर आया था और लेकिन पंजाब से आगे बढ़ नहीं पाया था क्योंकि उसकी सेनाओं ने यहाँ आगे नदियों को पार करने से, झेलम नदी को पार करने से इनकार कर दिया था। जो हमको मिलता है वृतांत वो सिकंदर और पोरस की लड़ाई का मिलता है और जो कहानी सुनाई जाती है सिकंदर की तरफ से वो ये है कि सिकंदर ने पोरस को हराया दिया था, लेकिन जो भारतीय साहित्य कहता है वो ये कहता है कि पोरस ने सिकंदर को हराया था और वो हार कर यहाँ से लौटा था। तो लेकिन चाहे जो भी रहा हो, बहरहाल वो पंजाब से आगे इधर नहीं बढ़ पाया था, हिंदुस्तान में आगे नहीं घुस पाया था पंजाब से आगे। तो ये इन जो लाइंस का मतलब है, जो कवि यहाँ कहना चाहता है कि प्लोटिनस जो दार्शनिक है, उसने जो कुछ भी लिखा है, वो वही है जो सिकंदर ने यहाँ से लूटा था। यानी सिकंदर यहाँ से ले गया, नॉलेज ले गया, इंफॉर्मेशन ले गया और वो प्लोटिनस ने यूज़ कर ली और उसके आधार पर उसने इतिहास लिखा। हेरोडोटस लिखता है, यूनान का जो इतिहासकार है हेरोडोटस है, और उसने इस सब के विषय में लिखा है कि साहब अलेक्जेंडर जीता था उस युद्ध को। वो जो सिकंदर और पोरस की हमें कहानी मिलती है वो हेरोडोटस के अकॉर्डिंग मिलती है, जिसमें कि पोरस को बंदी बना लिया था सिकंदर ने और फिर पूछा था कि कहो तुम्हारे साथ कैसा व्यवहार किया जाए। पोरस ने कहा कि जैसा एक राजा दूसरे के राजा के साथ कह, करता है वैसा व्यवहार करो, और अलेक्जेंडर ने खुश होकर उसको छोड़ दिया था। तो ये कहानी हेरोडोटस हमको सुनाता है, लेकिन ज़रूरी तो नहीं, क्योंकि जो विजेता होता है वो तो कहानी अपने हिसाब से लिखता है ना, तो या फिर विजेता क्या, जो भी लिखता है, जो भी राजा होता है वो कहानी अपने हिसाब से लिखवाता है। जो भी इतिहासकार जो होते हैं वो भी तो अपने राजाओं के अधीन होते हैं ना। तो भारतीय इतिहास तो ये कहता है कि पोरस जीता था इस लड़ाई में, लेकिन जो कुछ भी वहाँ लिखा हुआ है वो वही है जो सिकंदर यहाँ से लूट कर ले गया था। Alexander looted between the malarial rivers. Malarial rivers इसलिए बोला है कि यहाँ से जब लौट कर गए थे ये लोग तो बीमार पड़ रहे थे और खुद सिकंदर को भी मलेरिया हो गया था, बीमार हो गया था, बुखार उसको आया था और वो वापस अपने देश लौट नहीं पाया था, यूनान लौट के वो नहीं पहुंचा। मकदूनिया का राजा था वो, मकदूनिया लौट के वो नहीं पहुंच पाया। तो वो बिटवीन मलेरियल रिवर्स, उन पंजाब में पांच नदियां बहती हैं तो उन पांच नदियों के लिए बोला है कि वहाँ से जो लूटा वही प्लोटिनस ने लिखा है, वही हम पढ़ते हैं। वो उसका अपना ज्ञान नहीं है, वो हमारा ज्ञान है जो वो यहाँ से लूट कर ले गया था। अब आगे थोड़ा सा देखिए बदल रहा है वृत्तांत। अब बैगर एक भिखारी वंस केम एक बार आया विद अ वायलिन, एक वायलिन लेकर। ज़्यादातर जो भिखारी हैं वो एक तारा बजाते हैं, तो वही एक तारा के लिए आया होगा ये वायलिन शब्द। तो एक वायलिन लेकर एक भिखारी आया to croak out, croak out माने गाने के लिए, अ प्रोस्टिट्यूट सॉन्ग। प्रोस्टिट्यूट वो महिलाएं जो शरीर बेचती हैं, तो उनका गीत गाते हुए, तो उनका गीत गा रहा था भिखारी। That our voiceless cook sing, जिसको के उस गीत को, दैट किसके लिए आया है, उस गीत के लिए आया है जो एक भिखारी ने गाया। भिखारी ने वो गीत गाया है, वो कहाँ से लिया हुआ था, वो वो प्रोस्टिट्यूट सॉन्ग था। और जब भिखारी ने वो हमारे घर के बाहर गाया तो वो हमारे कुक ने सुन लिया, जो हमारा रसोईया था। That are voiceless cook, जो हमारा बिना आवाज़ वाला कुक। अब देखिए वॉइसलेस भी बोला है कुक को, और ये भी बता रहे हैं कि वो उसने गीत गाया।
तो ये ऑक्सीमोरोन है। That our voiceless cook sang all the time, पूरे समय हमारा जो रसोईया था वो गाता था पूरे समय इन आर बैकयार्ड, हमारे पिछवाड़े के आँगन में। तो जिधर पीछे की ओर किचन था तो वहीं पर वो रसोईया खाना बनाता रहता था, इसीलिए उसको वॉइसलेस भी बोला है, क्योंकि उसकी आवाज़ पीछे रहती थी, पीछे आँगन में जहाँ वो रहता था और पीछे जहाँ रसोई था वहाँ खाना बनाता था, तो घर के अंदर तो उसकी आवाज़ आती नहीं थी, इसलिए उसको वॉइसलेस बोला है। और वो पीछे ही उस गीत को पूरे समय all the time in our backyard, हमारे पीछे के आँगन में वो गाता रहता था उस गीत को। नथिंग स्टेज आउट, नथिंग कुछ भी नहीं, स्टेज आउट बाहर ठहरता है, कुछ भी बाहर नहीं ठहरता है। डॉटर्स गेट मैरिड, बेटियों की शादियाँ हो जाती हैं, टू शॉर्ट लिव्ड इडियट्स, यानी जो थोड़े समय तक जीवित रहने वाले बेवकूफ़ हैं उनसे। तो ये एक यहाँ पर सैटायर है। पहले जो विवाह होते थे उनमें कई बार अनमेल विवाह होते थे, बेमेल विवाह होते थे, यानी युवा लड़कियों की शादियाँ बूढ़े लोगों से कर दी जाती थीं जिनकी मृत्यु हो जाती थी। ये सीन किसी फिल्म में भी मैंने देखा था, मंगल पांडे फिल्म थी, उसमें एक दृश्य था जिसमें एक युवा लड़की की शादी एक बूढ़े व्यक्ति से कर दी जाती है और वो बूढ़ा व्यक्ति मर जाता है और उसके साथ उस लड़की को ज़बरदस्ती जलाने की कोशिश कर रहे होते हैं लोग। तो ऐसा होता था उस वक्त, अक्सर होता था। तो उसी पर एक रेफरेंस है, उसी के इंगित किया है इस पंक्ति में, daughters get married to short lived idiots, यानी हमारी बेटियों की शादियां हो जाती हैं कम उम्र तक जीने वाले, यानी थोड़े दिन जीने वाले बेवकूफ़ों से। फिर है सन्स, बेटे, who run away, जो भाग जाते हैं। लड़के कई बार घरों से भाग जाते हैं, लड़कियों का भागना तो बड़ा मतलब इंसल्ट की बात होती है, अपमान की बात होती है परिवार के लिए, और अगर कोई लड़की भाग जाती है तो उसको पकड़ के अक्सर हमारे यहाँ मार भी देते हैं, उसको ऑनर किलिंग कहा जाता है। लेकिन लड़के तो अक्सर भाग जाते हैं, तो उनका भागना कोई इंसल्ट की बात नहीं होती है, अपमान की बात नहीं होती है। तो सन्स who run away, लड़के जो भाग जाते हैं, कम बैक, वापस आते हैं, इन ग्रैंड चिल्ड्रन, यानी ग्रैंड चिल्ड्रन नाती पोतों के रूप में, who recite, जो कि गाते हैं, गुनगुनाते हैं, संस्कृत, संस्कृत के मंत्र गाते हैं।
To approving old man approving means सिर हिलाते हुए, सहमति देते हुए ओल्ड मैन बूढ़े लोगों के। जो बूढ़े लोग होते हैं, उनको, उनके सामने अगर उनके नाती पोते संस्कृत में कुछ गा देते हैं, बोल देते हैं तो बूढ़े लोगों को बहुत अच्छा लगता है कि हाँ बच्चा संस्कार सीख रहा है। तो वो जो बच्चे हैं, वो recite Sanskrit to approving old man यानी सिर हिलाते हुए, सहमति देते हुए बूढ़े लोगों के सामने। और या फिर ब्रिंग लाते हैं बीटल नट्स, बीटल नट पान, फॉर विजिटिंग अंकल्स, विजिटिंग यानी आने वाले अंकल्स जो लोग हैं, जो रिश्तेदार हैं, अंकल वैसे चाचा, ताऊ, फूफा, मामा, सबको अंकल ही बोला जाता है। तो आने वाले रिश्तेदारों के लिए वो बीटल्स लाते हैं, मतलब कि सुपारी भी बोलते हैं, बीटल नट, सुपारी या फिर पान लाते हैं। Who keep them, जो उनको रखते हैं गेपिंग, गेपिंग मतलब मुंह खोलना, मुंह खुला का खुला रह जाना। तो वो जो अंकल लोग आते हैं, जो रिश्तेदार लोग आते हैं, वो उनका, उनके सामने बच्चों का मुंह खुला रह जाता है। कैसे? विद अनेक्डोट्स, कहानियों से, ऑफ अनसीन फादर्स, जो उनके बिना देखे हुए पिता हैं। तो जो पिताजी लोग हैं वो भाग गए और उनके बच्चे घर में वापस आ गए, और वो बच्चे अगर संस्कारवान हैं तो उनके जो बड़े बूढ़े हैं वो उनको अपना लेते हैं और मतलब कि उनको अपनी सहमति दे देते हैं। और उन बच्चों के सामने जब कोई रिश्तेदार आते हैं और वो कहानियाँ सुनाते हैं अनसीन फादर्स, उन पिताओं की जो इन बच्चों ने नहीं देखे, तो उनके मुंह क्या है, खुले के खुले रह जाते हैं। गेपिंग माने मुंह खुला रह जाना। Who keep them gaping with anecdotes, कहानियों के साथ, ऑफ अनसीन फादर्स, उन पिताओं की जो उन्होंने नहीं देखे। और या फिर ये बच्चे to bring Ganges water, Ganga का जल लाते हैं। गंगा जल भारत में बहुत पवित्र माना जाता है, हर घर में मिलता है। हिंदू संस्कृति में गंगा जल को बहुत पवित्र माना जाता है, घर में रहना आवश्यक होता है। तो ये गंगा जल लाते हैं इन अ कॉपर पॉट, तांबे के बर्तन में। तो गंगा जल जो है तांबे के बर्तन में होता है। हमारे यहाँ जब हम जल चढ़ाने जाते हैं मंदिर में तो तांबे के बर्तन में चढ़ाते हैं। घर में भी जब तुलसी माता पर हम जल चढ़ाते हैं तो कॉपर के पॉट से ही चढ़ाते हैं, तुलसी के मतलब तांबे के बर्तन में ही चढ़ाते हैं। तो bring Ganges water in a copper pot, तांबे के बर्तन में for the last of the dying man जो व्यक्ति मर रहा है उसके अंतिम क्षणों के लिए। तो हमारे यहाँ जब कोई व्यक्ति मरता है तो उसके मुँह में गंगा जल डालते हैं। फॉर the last अंतिम क्षणों के लिए ऑफ़ the dying ancestors जो मर रहे हैं पूर्वज, उनके लिए रैटल इन the throat उनके गले में जो खड़खड़ाहट हो रही है। जब व्यक्ति मर रहा होता है तो उसके गले से घर घर ऐसे करके आवाज़ आती है तो उसके लिए रैटल आया है, रैटल इन the throat. तो उसके गले से जो घरघराने की आवाज़ आ रही है, उस गले में डालने के लिए बच्चे तांबे के बर्तन में गंगा जल लाते हैं। तो ये एक तस्वीर और है परिवार की, आपने देखी बहुत सारी तस्वीरें एक संयुक्त परिवार की इस कविता में आप देख रहे हैं। एंड दो मैनी टाइम्स, और यद्यपि बहुत बार, फ्रॉम एवरीवेयर, हर जगह से, रिसेंटली हाल ही में, ओनली ट्वाइस केवल दो बार, वंस इन 1943, वंस एक बार, इन 1943 1943 में, from as far away as the Sahara, इतनी दूर से जितना कि सहारा रेगिस्तान है। तो अब देखिए यहाँ जो रेफरेंस है, अब डेथ का रेफरेंस शुरू हो गया है। तो कुछ तो लोग घर में मरते हैं तो घर में उनके लिए ये सारे काम होते हैं, मरते हुए लोगों के लिए गंगा जल लाया जाता है, बच्चे गंगा जल लाते हैं। अब आगे उन्होंने बताया कि सिर्फ घर में ही नहीं मरते, जो घर से बाहर लोग गए होते हैं वो भी मरकर घर में लौटते हैं। तो and though many times from everywhere, बहुत बार हर जगह से। और हाल ही की दो घटनाएँ वो बता रहे हैं A.K.Ramanujan, रिसेंटली ओनली ट्वाइस, और हाल ही में केवल दो बार ऐसा हुआ। तो एक तो 1943 में हुआ। 1943 बड़ा फेमस है, आ, बहुत इम्पोर्टेंट है भारतीय इतिहास में। आ, एक आ, जो बंगाल में फेमाइन आया था 1943 में, उसमें बहुत भारी संख्या में लोग मरे थे, जबकि भारत का की जो ज़मीन थी सक्षम थी, 30 करोड़ लोग थे केवल, उन 30 करोड़ लोगों का पेट भरने में आराम से सक्षम थी, लेकिन जो अंग्रेज़ों की नीतियाँ थीं वो इतनी ख़राब थीं कि भारत में लोग भूख से तड़प तड़प कर मर गए थे 1943 में बंगाल की जो फेमाइन आई थी। तो वो तो अलग है। और यहाँ भी 1943 की बात हो रही है कि सहारा के रेगिस्तान से, यानी कोई व्यक्ति गया यहाँ का, इस परिवार का सहारा रेगिस्तान तक गया और वहाँ क्या हुआ उसके साथ, half gnawed by desert foxes. Half gnawed मतलब कि उसे काट लिया गया, आधा कुतर लिया गया।
डेजर्ट यानी रेगिस्तान की जो फॉक्सेस हैं, लोमड़ियाँ हैं, वहाँ के रेगिस्तानी जानवरों के द्वारा उसे कुतर दिया गया, काट लिया गया और वो इस हालत में सहारा से यहाँ लाया गया। और दूसरा क्या है? एंड लेटली और हाल ही में फ्रॉम समवेयर कहीं से इन the north उत्तर में अ नेफ्यू एक भतीजा विद स्ट्राइप्स स्ट्राइप्स धारियाँ होती हैं, धारियों के साथ ऑन his shoulder उसके कंधे पर वॉज़ कॉल्ड बताया गया था, कहा गया कि एन इंसिडेंट एक घटना हुई थी ऑन the border border पर। जो हमारी सीमा है, देश की सीमा है, वहाँ पर एंड वॉज़ ब्रॉट बैक और उसको वापस लाया गया। यानी ये जो व्यक्ति है, सीमा पर तैनात था एक सैनिक के रूप में और सीमा पर कोई झड़प हुई, घटना हुई जिसमें कि वो मारा गया और उसको वापस लाया गया इन प्लेन, जहाज़ में, हवाई जहाज़ में, इन ट्रेन, रेलगाड़ी में, एंड मिलिट्री ट्रक और सेना के ट्रक में, even before the telegrams reached. और ये सब काम इतनी जल्दी हो गया, प्लेन से उसे लाया गया, ट्रेन से लाया गया, फिर मिलिट्री ट्रक में लाया गया, सीमा से लेकर घर तक। और ये सब काम इतनी जल्दी हो गया कि उसकी जो डेड बॉडी है वो टेलीग्राम से पहले आ गई। टेलीग्राम उसकी मृत्यु का बाद में पहुँचा और उससे पहले उसकी डेड बॉडी आ गई, even before the telegrams reached, telegram के पहुँचने से पहले ही। On a perfectly good chatty afternoon, एक परफेक्टली, एक अच्छी खासी खूबसूरत, चैटी मीन्स बातचीत करने वाली, आफ्टरनून दोपहर में। तो दोपहर में अक्सर लोग बातचीत करते हैं ना आपस में, खाली समय होता है, खाना पीना खा लिया तो उसके बाद बतियाते रहते हैं दोपहर में। आजकल तो लोग सो जाते हैं, गाँव में लोग दोपहर में कम ही सोते हैं, बातचीत होती रहती है, बतियाते रहते हैं। तो ऐसी एक दोपहर में, ऐसी एक चैटी आफ्टरनून में, यानी जब लोग बातचीत आपस में कर रहे थे, तो ऐसी एक दोपहर में उस व्यक्ति की डेड बॉडी घर पर लाई गई। तो ये थी कविता, और जिसने एक पूरा खाका खींच दिया एक भारतीय संयुक्त परिवार का, कुछ अच्छी घटनाएँ, कुछ दुख भरी घटनाएँ और कुछ उस समय के इतिहास की घटनाएँ, जैसे कि यहाँ से कपास का जाना और इंग्लैंड की मिलों से कपड़े का बनकर आना, या फिर बात सिकंदर की हो, अलेक्जेंडर the great की हो, तो बहुत सारे इसमें हिस्टोरिकल रेफरेंसेस भी थे और कुल मिलाकर एक बहुत अच्छी कविता थी ये आप लोगों के लिए। तो कविता यहाँ समाप्त हुई और ये वीडियो भी मैं यहाँ समाप्त करती हूँ। धन्यवाद।